Hello दोस्तों, नमस्कार। मैं मोनिका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel yogawale पर। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूं hernia के बारे में, यानी hernia क्या होता है, इसके क्या क्या कारण होते हैं और इसके अलावा हम इसमें कौन कौन से योगाभ्यास यानी यौगिक ट्रीटमेंट कर सकते हैं। इस वीडियो में आज आप ये सारी चीज़ें जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो को पूरा अंत तक ज़रूर देखना, बीच में स्किप मत करना, हो सकता है कि कोई इंपॉर्टेंट जानकारी आपसे मिस हो जाए, तो इसलिए वीडियो को आप पूरा प्रॉपरली देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों hernia होता क्या है पहले तो हम ये जान लेंगे। हमारी बॉडी में इंटरनल ऑर्गन्स यानी आंतरिक जो अंग होते हैं उसमें किसी भी तरीके का एक असामान्य छिद्र यानी जो नहीं होना चाहिए, असामान्य एक होल होता है, उसका बाहर की तरफ आ जाना या फिर उभार आ जाना, यानी उस जगह पे उभार आ जाना, उस कंडीशन को हम hernia बोलते हैं। और दोस्तों ये एक ऐसी बीमारी है जो कि महिला और पुरुष दोनों को होती है, लेकिन पुरुषों में 20% चांसेस ज़्यादा रहते हैं hernia के। चलिए यहीं से आ जाएंगे हम कारण की तरफ। जब शिशु पैदा होता है यानी जब नवजात शिशु पैदा होता है तो उस टाइम पर उसकी जो मसल्स होती है यानी मांसपेशियां होती हैं वो प्रॉपर ढंग से उसका डेवलपमेंट नहीं हो पाता है, जिसकी वजह से उसे hernia की शिकायत भी हो सकती है। इसके अलावा ज़्यादा हैवी वेट उठाने से भी hernia की शिकायत होती है, यानी अगर आप ज़्यादा वेट उठाते हैं तो कहीं ना कहीं वो प्रेशर हमारे पेट पर जाता है, यानी हमारे आमाशय के पार्ट में जाता है और इससे हमें hernia की शिकायत हो जाती है। इसके अलावा पेट की जितनी मांसपेशियाँ होती है उसमें खिंचाव या किसी तरीके की कमजोरी हो जाना, उसकी वजह से भी hernia की शिकायत रहती है। और कोई ऐसी खांसी है यानी आप बहुत टाइम से स्मोकिंग कर रहे हैं या फिर कोई बहुत ही पुरानी खांसी आपको हो रही है और वो ठीक नहीं हुई है, तो इससे भी कहीं ना कहीं प्रेशर हमारे स्टमक एरिया यानी हमारे पेट पर जाता है। जब हम खांसते हैं तो जो प्रेशर होता है वो हमारे स्टमक पर जाता है और कहीं ना कहीं ये उभार बनाता है hernia का हमारे पेट में। और इसके अलावा दोस्तों एक सबसे बड़ा रीज़न होता है कॉन्स्टिपेशन का यानी कब्ज का। अगर आपको बहुत ही पुराने टाइम से कब्ज की शिकायत रहती है तो कब्ज में होता क्या है, हम बहुत ही ज़्यादा मल निष्कासन के लिए प्रेशर देते हैं ताकि मल बाहर आ जाए, जिसकी वजह से हमारे पेट में जितनी भी मांसपेशियां होती हैं वो हिलने लग जाती हैं, यानी पूरा उन पर प्रेशर जाता है, खिंचाव जाता है, जिसकी वजह से भी hernia की शिकायत हो जाती है। और इसके अलावा एक अंतिम रीज़न ये भी है कि प्रेगनेंसी के टाइम पर जब बेबी पेट के अंदर होता है तो उसका वेट इतना ज़्यादा हो जाता है कि जिसकी वजह से आपको hernia की शिकायत हो सकती है। तो चलिए अब यहीं से हम आ जाएंगे यौगिक ट्रीटमेंट की तरफ, यानी मैं आपको ऐसे 4 योगासन बताने वाली हूँ जिसका अगर आप अभ्यास करते हैं तो इजीली आपको hernia की शिकायत खत्म हो जाएगी। लेकिन ध्यान रखना है आपको कम से कम इसका अभ्यास 3 महीने तक करना है, यानी जब आप 3 महीने तक अच्छे से इसका अभ्यास कर लेंगे तो आपको इसके बहुत ही अच्छे और पॉजिटिव रिजल्ट मिलेंगे। तो चलिए पहले आसन की तरफ हम आ जाएंगे। पहले आसन का नाम है पवन मुक्त आसन। पवन मुक्त आसन के लिए आपको सिंपली मैट पर लेट जाना है। ध्यान रखेंगे बहुत ही टेंशन फ्री होकर करना है, किसी भी तरीके का आपको प्रेशर नहीं लेना है। इजीली आपको मैट पर लेट जाना है पीठ के बल पे, ठीक है। अब यहीं से करना क्या है, दोनों घुटनों को मोड़ लेंगे इस तरीके से। मोड़ते हुए अपने हाथों को इंटरलॉक यानी आपस में उंगलियों को इस तरीके से आपको मिला लेना है। अब यहीं से दोनों पैरों को आगे की ओर पेट के पास लाने की कोशिश करेंगे और इंटरलॉक कर लेंगे इस तरीके से। अब यहीं से अपने गर्दन वाला हिस्सा ऊपर की ओर उठाते हुए आगे की तरफ लाएंगे। जब ये दोनों चीज़ें आपस में सामने की ओर आती हैं तो प्रेशर हमारे पेट पर जाता है, जो कि हमें hernia में बहुत हेल्प करता है। श्वास को भरते हुए आ जाएंगे ऊपर की तरफ इस तरीके से। अब यहीं पर आपको 20 सेकंड तक बने रहना है और 3 बार इसका अभ्यास करना है। इसे बोलते हैं हम पवन मुक्तासन का अभ्यास। फिर धीरे से रिलीज कर लेंगे। चलिए अब यहीं से आएंगे हम दूसरे आसन की ओर, जिसे हम बोलते हैं नौकासन। दोस्तों ये सभी आसन हमारे पेट के लिए हैं, यानी जो hernia होता है वो हमारे पेट से संबंधित रोग रहता है, इसलिए हमें वो सभी योगासन जो मैं आपको बता रही हूँ ये फॉलो करने हैं। और ये कहीं ना कहीं हमारे पेट पर बहुत ही अच्छा इफेक्ट डालते हैं और हमारे डाइजेशन को भी इम्प्रूव करते हैं। तो इजीली आपको मैट पर लेट जाना है। अब यहीं से क्या करना है, आपको अपने पैरों और हाथों को उठाना है सामने की ओर लाते हुए अपने हिप्स पोर्शन पे, ठीक है। यानी हिप्स पर पूरे आपकी बॉडी का वेट आ जाएगा और ये हमारे प्रेशर डालेगा हमारे आमाशय पर। चलिए श्वास को भरते हुए छोड़ेंगे, धीरे से हाथ पैरों को इस तरीके से पोजीशन में उठा लेना है आपको। अब यहीं पर आपको बने रहना है 20 सेकंड तक। बहुत अच्छा अभ्यास है नौकासन का। फिर धीरे से रिलीज कर लेंगे। स्टार्टिंग में नौकासन करने में प्रॉब्लम आती है, लेकिन आप धीरे धीरे अभ्यास करेंगे तो 15 दिन के अंदर आपसे इजीली इसका अभ्यास हो जाएगा। चलिए अब यहीं से आएंगे हम तीसरे आसन की ओर, जिसे हम बोलते हैं वज्रासन। हमारे डाइजेशन के लिए पेट से संबंधित जितने भी रोग होते हैं उनमें भी बहुत बेनिफिट करता है वज्रासन का अभ्यास। यानी आसन एक, फायदे अनेक। इस तरीके से घुटनों को मोड़ते हुए आपको बैठ जाना है, पीछे से पैरों को मिला के आपस में मिला के रखना है। इस तरीके से आपको बैठ जाना है। और दोस्तों जिनको वज्रासन करने में डिफ़िकल्टी आती है, यानी कोई परेशानी होती है, तो अपने पैरों के नीचे कोई टॉवल या सॉफ्ट सी चीज़ रख सकते हैं, जिससे आपके घुटनों पर प्रेशर कम आएगा और आप इजीली इसका अभ्यास कर पाएंगे। तो करना क्या है, आपको इस पोजीशन में बैठ जाना है, दोनों हाथ आपके सामने की ओर इस पोजीशन में आ जाएंगे। अब यहीं पर आपको बने रहना है कम से कम 1 मिनट तक। ध्यान से सुनिएगा, 1 मिनट तक आपको इस पोजीशन में बने रहना है और 3 बार इसका अभ्यास करना है। और साथ में जब आप प्रैक्टिस में आने लग जाएंगे, यानी आपको धीरे धीरे वज्रासन में बैठने की आदत हो जाएगी, तो आप इसमें बने रहते रहते 5 मिनट तक भी इसका अभ्यास करेंगे। मतलब आगे जाकर इसको आपको 5 मिनट तक इसका अभ्यास करना है, यानी 3 महीने के अंदर आपको पूरी तरीके से सीख लेना है कि आपको 5 मिनट तक आप इसमें होल्ड कर पाएँ, जिससे आपकी हैबिट भी बन जाएगी और बहुत ही अच्छा इफेक्ट आएगा हमारे पेट पर। ये होता है हमारा वज्रासन का अभ्यास। और इसमें ध्यान रखेंगे आपके जो कमर गर्दन वाला पार्ट है वो एकदम सीधा रहना चाहिए, बॉडी को झुकाना नहीं है। जितनी स्ट्रेट रहेगी, सीधी रहेगी, उतना ही अच्छा इफेक्ट हमारे पेट पर जाएगा। चलिए अब यहीं से आ जाएंगे हम अंतिम आसन की तरफ, जिसे हम बोलते हैं बद्धकोणासन या तितली आसन का अभ्यास।
अपने दोनों पैरों को पेल्विस एरिया के पास यानी पेल्विक के पास रख लेंगे इस तरीके से। अब यहीं से हाथों को इंटरलॉक करते हुए अपने टो पे लेके जाएंगे। आपको जिस तरीके से बटरफ्लाई उड़ती है उसी तरीके से आपको पैरों को चलाते हुए आना है, ये इस तरीके से। बहुत अच्छा अभ्यास है हमारे रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के लिए, यानी हमारे जो जननांग होते हैं उस पर भी बहुत ही अच्छा प्रेशर डालता है और हमारी हर्निया की शिकायत को भी ख़त्म करता है। इस तरीके से आपको चलाना है। इसका अभ्यास भी आपको 1 मिनट तक करना है, यानी बटरफ्लाई भी आपको 1 मिनट तक इसी तरीके से आपको चलानी है और 3 बार इसका अभ्यास करना है। बाद में प्रैक्टिस में आते आते इसे आप 5 मिनट तक भी कंटिन्यू कर सकते हैं। इसको बोलते हैं बटरफ्लाई। इससे हमारे लेग्स भी, जितने पैर हैं वो भी फ्लेक्सिबल होते हैं, यानी पैरों की जितनी मांसपेशियां होती हैं वो भी फ्लेक्सिबल बनती है और पैरों में जो ब्लड का प्रवाह होता है यानी खून का जो प्रवाह होता है वो भी अच्छे अच्छे से हमारे पूरे पैरों पर पहुंचता है। फिर धीरे से हम इसे रिलीज कर देंगे। तो दोस्तों ये थे हमारे 4 ऐसे योगासन जो कि हमें बहुत ही ज़्यादा फ़ायदा देने वाले हैं। और इसी के साथ साथ मैं आपको सुझाव बता देती हूँ, यानी आपको कुछ टिप्स दे देती हूँ जिसे आप फॉलो करेंगे तो इससे आपको बहुत मदद मिलेगी। तो सबसे पहले आपको ध्यान रखना है कि हमें अपने डाइजेशन को स्ट्रॉन्ग बनाना है, यानी जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम यानी पाचन तंत्र है उसको हम स्ट्रांग बनाएंगे, क्योंकि जब वो स्ट्रांग बनेगा तो हर्निया की शिकायत इजीली खत्म हो जाएगी। दूसरा आपको ध्यान रखना है कि हैवी वेट ना उठाएं, यानी कोई भारी सामान होता है उसको आपको नहीं उठाना है, क्योंकि उसकी वजह से भी आपको हर्निया की शिकायत हो सकती है और अगर आपने नहीं छोड़ा तो ये बाद में और भी ज़्यादा बढ़ सकती है। उसके अलावा आपको कॉन्स्टिपेशन कम करना होगा, यानी जो हमारी कब्ज की शिकायत है उसको कम करना होगा। कब्ज जितना कम होगा उतना ही पेट पर प्रेशर यानी पेट की मांसपेशियों पर खिंचाव कम जाएगा, इसलिए आप ज़्यादा पानी पिए जिससे कि हमारा कॉन्स्टिपेशन यानी कब्ज की शिकायत धीरे धीरे खत्म हो जाएगी। तो दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी है कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा और साथ साथ में हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को भी ऑल पर प्रेस कर देंगे ताकि इसी तरीके के हेल्दी अपडेट्स हमारी वीडियोस के थ्रू आप तक इजीली पहुंच जाए। तो अभी के लिए नमस्कार, जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में।